ठंड का मौसम हो और हो रही हो ज़ोरों शोरों की बारिश तो ऐसे में सिर्फ याद आती है pyaz ke pakode की। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Apni Rasoi में। चलिए बनाते हैं आज हरे प्याज मतलब spring onion के बहुत ही स्वादिष्ट पकोड़े और बहुत ही चटपटे। तो यहाँ पे हमने लिया है हरे वाले प्याज के पत्ते, इसके सूखे हुए भाग को हम अलग करेंगे, इसे धुल लेंगे। इसके बाद इसे एक एक इंच के टुकड़े में कट करेंगे। अब इसे मिक्सर बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। आधी कप बेसन लेंगे और आधी कप चावल का आटा, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च और तीन से चार लहसुन और एक इंच अदरक को कूट के इसमें ऐड करेंगे। आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच साबुत जीरा और एक चम्मच के लगभग साबुत धनिया, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। चिली फ्लेक्स आधी चम्मच, काला नमक आधी चम्मच और आधी चम्मच सफ़ेद वाला नमक। एक बॉयल आलू मैश करके इसमें डालेंगे, इससे हमारे पकोड़े ना बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे ढेर सारी कटी हुई धनिया की पत्ती और इसे मिक्स कर लेंगे। इसे हमें सूखा ही मिक्स करना है क्योंकि जो प्याज के पत्ते हैं ना वो पानी बहुत रिलीज़ करते हैं, इसलिए बस ऐसे ही सूखा हमें मिक्स करना है। अब पकौड़े से छोटा सा बाइट उठाएंगे और पहले से हमने कढ़ाई में ऑयल गरम किया था, तो ऐसे ही छोटे-छोटे बाइट्स उठा के इसमें हम डाल देंगे। छोटे बड़े आप अपने अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। जब एक तरफ से ये फ्राई हो जाएगा तो इसका साइड हम चेंज करके दूसरे साइड कर देंगे और बस ऐसे ही हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए हमारे जो पकौड़े हैं वो फ्राई हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो किसी भी छन्नी या किसी भी पलटे में इसे हमें ऐसे निकालना है ताकि जो इसका एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो निकल जाए। बस अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो इसे आप सॉस के साथ या चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये काफ़ी टेस्टी है और ठंडी में इससे अच्छा ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। बहुत ही सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार ट्राई भी करिएगा और खा के ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको। ये बिल्कुल नए तरीके का पकौड़ा काफ़ी टेस्टी है और बहुत ही क्रंची है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।